बारिश के दिन रिच वर्से स्पूर एक गाव में चंदन और मुकेश नाम के दो लोग अडोस पडोस में रहते थे चंदन बहुत अमीर आदमी था, वो बहुत बड़ा बंगले में रहता था, मुकेश कूली का काम करता था चंदन के घर के बगल में ही एक जोमपड़ी में रहता था, एक बार उस गाव में बड़ा बारिश शुरू हुआ तब चंदन की बीवी रितू ओ जी, आपने सुना, अब चार-पांच दिन बिना रुके बारिश होगा कह रहे हैं, घर के लिए किराना जो जो चाहिए खरीद कर लाते हैं, चलिए तब रितू और चंदन ने चत्री पकड़े और उनके दोनों बचे ने रेन कोट पहने फिर चारों मिलकर कार में बजार गए और फिर चार महीने के लिए जो चाहिए वो सब किराना खरीदे मेरे साथ सब ऐसा ही होगा, पहला ही खरीद कर रख लिया तो क्या नुफसान होगा? एक तरफ मुकेश की बीवी रूपा सुनिए जी, बारिश बहुत जोर से हो रहा है, आप और हमारा बेटा वाजार जाकर एक हफते के लिए किराना खरीद कर आईए तब रूपा और उसकी बेटी मिलकर जोमपडी में जहाँ जहाँ पानी गिर रहा था, उसके नीचे बर्तन और बकेट रखने लगे मुकेश ने उसके सर पर एक लकडी का तुकड़ा रखा और उसके बेटे के सर पर एक प्लास्टिक कवर लगाया दोनों मिलकर बारिश में भीगते हुए बजार जाकर एक हफ्ते के लिए किराना खरीद कर लाए उस दिन पुरा बारिश हो रहा था शाम को अंदेरा होते समय एक सादू केसर रन के कपड़े पहन कर उस बारिश में भीगते हुए चंदन के घर आया कोई है केकर जोर से चिलाया तब चंदन बाहर आया मैं पडोसी गाउं से आया हूँ पडोसी गाउं में भार आने के वज़े से वहां के लोगों के लिए रहने के लिए शिविर का इंतजाम करने वाले हैं आप कोई मदद करोगे क्या तब चंदन गुसे में क्या रहे सोचने के लिए अब और एक मिनट इधर खड़े हुआ तो मैं क्या करूंगा मुझे ही पता नहीं है तब वो सादू वहाँ से मुकेश के घर गया फिर मुकेश ने उनको देखते ही अरे स्वामी जी इतनी आधी रात को इतना बारिश में भीटते हुए आये है पहले इस टवल से अपने सर पोचिए कहकर उसको एक टवल दिया स्वामी खाना बना रही हूँ थोड़ा दस मिनित रुकिए खाना पर रोस्ती हूँ तब रूपा ने अपनी पती और बच्चों के साथ-साथ उस साथू को भी खाना खिलाई खाना होने के बाद साथू ने मुकेशत्रे जैसे चन्नन को कहा वैसे कहा अगर हमारे बस में जितना है उससे किसी का मदद करते है तो उससे बड़ी बात और क्या हो सकता है स्वामी हमारे पास जो भी है किस जोंपने में है देखिए अगर कुछ भी आपको काम आएगा तो लेके जाईए तब सादू ने ये चाहिए वो चाहिए कहकर गर में जो भी है चदर, कपड़े, लाए होए किराना, रसोई का सामान सब ले लिया फिर वहाँ से चला गया सादू जाने के बाद बारिश और बढ़ गया गाउ में पानी आना शुरू हुआ उस गाउं के बाजू वाला नदी भरके गाउं में पूरा भाड आ गया चन्दन के घर के सामान, कार, पैसे पूरा भाड में भैगे फिर जान बचाने के लिए सब लोग चेतरी और रेनकोट लगा कर घर के उपर चेत में चड़ गए गाउं के सब लोग चेत के उपर चड़ कर बैठ गए थोड़े देर के बाद पुलीस नाव में आकर घर के उपर बेटे हुए लोगों को बचा कर पड़वसी के गाव में बाड़ पीडित शिवर में पहुंचा आये वहाँ पर चंदन और मुकेश को पिछले दिन उनके घर में जो आये थे वो सादू दिखाई दिये मैंने जो कहा था वो बाड़ पीडित लोग आप ही हो कहकर मुकेश से बेटा तुमारे घर से जो भी चीजे लिया था वो पूरे है की नहीं देख लो तब मुकेश ने सादू को मदद करने के लिए जो भी सामान दिया था वो पूरा उसको वापस मिल गया लेकिन चंदन को तो उनकी अहनकार के वज़े से सब कुछ खो गया गरीब वर्सस अमीर का खिलोना एक गाउ में नदी के किनारे एक बहुत बड़ा बंगला और एक छोटी सी जोपडी साथ साथ थे बंगले में विलास राव नाम का धनवान रहता था और जोपडी में धरमेंदर नाम का गरिव यक्ति रहता था धनवान के बेटे का नाम था हेमंत राव वो बहुत घमंडी था धरमेंदर का एक अपाहिज बेटा था मुन्ना और बेटी थी चांदिनी हेमंत अपने घर के बाहर महंगे खिलोनों के साथ खेलता रहता था तो ये दोनों बच्चे अपने घर के बाहर मिटी के बने हुए खिलोने और खुद तयार की हुए खिलोनों के साथ खेलते रहते थे एक दिन हेमन्त अपने मेहंगे मिनी कार में जाकर उनके लकड़ी वाले गाड़ी से जाकर टकराया बस वो दोनों बिचारे नीचे गिर गए और उनकी लकड़ी की गाड़ी चूर चूर हो गई चांदनी चोट लगने के कारण केके रोने लगी तब विलास राओ और धर्में दर दोनों दोड़े दोड़े वहां आए रे हेमन्त तुम्हें अकल नहीं है क्या क्यों हमें तंग करते रहते हो तुमने अपने कार के साब हमें टकर क्यों मारा देखो मेरी भेन को चोट लगी और वो रो रही है बेटा मेरे बच्चे जूट नहीं बोलते तुम्हारा यूं हर बार उन्हें सताना ठीक नहीं है बेटा तुम ऐसा करना छोड़ दो बेटा अच्छा तो तुम्हारे बच्चे जूट नहीं बोलते वो सब हरिश्चंदर के खानदान के हैं क्या यानि अब मेरा बेटा जूट बोलता है ए धर्मेंदर किस से बात कर रहे हो जानते हो सोच समझ कर बोला करो देखे बच्चे गलती करें तो उन्हें नसियत देना चाहिए यो उनकी तरफदारी नहीं करना चाहिए दूसरों को सताना गलत बात है चलो ठीक है जो हो गया सो हो गया चलो मुन्ना चाननी चलो घर चलते हैं अच्छा अब दूसरों को सताने की बात तुम करते हो एक तो मशली पकड़ने का घटिया काम करते हो और फिर जो मशली पकड़कर लाते हो घर के सामने डाल देते हो वो गंदगी हमसे नहीं सही जाती और तुम कहते हो कि हम सता रहे है माफ कीजिए मशली की बू तो आम बात है उसे खाते है वक्त तो तकलिफ नहीं होती, बस वो उसे तकलिफ होती है, ठीक है, आपसे मचली मैं घर नहीं लाओंगा, अगर आप पहले ही कह देते तो इतनी परेशानी नहीं होती आपको, अब तो खुश हैं आप, अब मैं चलता हूँ कह कर चला गया पर हेमत ने बच्चों को तंकरना नहीं छोड़ा एक बार वो लकडी के साइकल पर जा रहे थे, तो पीछे से अपने मिनी बाइक में आया, और उनको टकर मारा फिर से धर्मेंदर और विलासराओ आपस में जगडने लगे, वे दोनों यू बहस करते रहते तो हेमत पीछे से बच्चों को चिडाता हुआ नाश्ता रहता था ये देखकर मुन्ना और चान्नी को बहुत गुसा आता था, एक दिन दोनों बच्चे पानी में कागज के नाव छोड़ रहे थे तब ही हेमत वहाँ आया और अपने रिमोट वाले मूंगे की नाव को पानी में घुमाने लगा उस मुंगे की नाव से इन बच्चों के कागज के नाव को टकर मारने लगा यूँ वो दोनों एक लगड़ी के फटे पर बैट कर बोटिंग करने लगे ये देखकर हेमन तुरंट अंदर गया और एक वाटर बैट लेकर आया वो भी पानी में बोटिंग करने लगा वो पानी में उनका चक्कर लगाते हुए कहके पागलों की तरह हसने लगा और उन्हें चिडाने लगा कहकर जोर से आकर उनसे टकराया बस उसके बाइक के दो टुकडे हुए और वो पानी में डूपता डूपता कहकर चलाने लगा उसकी चीख सुनकर गाउँ वाले और उसके घर वाले सब दोड़े दोड़े आये अरे मेरे बेटे को बचाओ मैं आप सबके हाथ जोडता हूँ कोई तो मेरे बेटे को बचाओ मुझे तैरना नहीं आता ए भगवान उसकी जान बचा लो कोई तो उसकी रक्षा करो कह कर चिलाने लगा तब मुन्ना और चांदनी पानी में कुदे और उसको बचा कर लाए भज साब मैंने अपने बच्चों को बच्पन से ही तैरना सिखाया है आनी चाहे कितना भी गहरा क्यों न हो वो आराम से तैर लेते हैं इसलिए वो लकडी के फटे में बैट कर आराम से बोटिंग करते रहते हैं इसलिए मैं भी उन्हें कभी टोकता नहीं पर बेचारा आपका बेटा तो तैरना जानता नहीं उन्हें तंग करने के रादे से गया और खुद मुसीबत में फस गया चुलो भगवान का लाख लाख शुकर है कि कोई हाथसा नहीं हुआ यही बहुत बड़ी बात है मुझे माफ करो धरमेंदर पैसे के घमन में मैंने तुमारे साथ बहुत गलत बरताव किया आखिरकार तुमारे धंदे का भी मैंने अपमान किया तुमारे बच्चों ने मेरे बेटे को पुनर जनम दिया है बच्चों I am extremely sorry मुन्ना I am really sorry sorry भाया अब से मैं तुम लोगों के साथ अच्छा बरताव करूँगा हम सब मिल जूल कर रहेंगे क्या तुम मुझे तैरना सिखाओगे प्लीज कैकर मुन्ने को गले से लगा लिया उस दिन से मुन्ना और चान्नी उसे तैरना सिखाने लगे और अच्छे दोस्त बन गए